पकी हुई चाबल से बनाएंगे नया रेस्पी दो आलू को छील कर घिस लेंगे घिसने के बाद पानी में अच्छी तरह से धुलींगे और एक प्लेट में रख लेंगे एक कतोरी बनी हुई चाबल लेना है दो छोती चम्मच दही लेना है एक मीडियम साइज का टमाटर लेना है एक कतोरी गिसी हुई आलू लेना है एक मीडियम साइज का सिमला मिर्च लेना है एक छोता चम्मच कती हुई लेसुन लेना है आधा चम्मच कुती हुई लाल मिर्च लेना है आधा छोता चम्मच जीरा लेना है स्वाद नोसार नमक लेना है आठ से दस पत्ते पोधीना की लेना है हमने तीन छोटे छोटे हरी मिर्च ले लिये हैं सभी को मिकसर में पीस लेंगे एक बरतन में निकाल लेंगे इनो डाल के अच्छे तरह से मिला लेंगे अप्पे की पैन मेडियम साइज में गरम करनें थोड़ा थोड़ा करके सभी में देशे घी डालेंगे थोड़ा थोड़ा सा राई डालेंगे सभी में राई के बाद मीठी नेम डालेंगे सभी में पीची हुई चावल और सब्चियों का जो पेस्ट है फैन में एक एक करके डालेंगे और उसको पांच मिनद तक धख देंगे उलने के बाद सभी को एक एक करके पलता लेंगे और पलताने के बाद धख कर रख देंगे अब इस रेस्पी को आप अपनी मन परसंद चटनी के साथ खा सकते